क्या ये सच है कि Raveena Tandon ने Shah Rukh Khan की एक नहीं, बल्कि चार फिल्मों को ठुकरा दिया था? जी हाँ, इस बात का खुलासा खुद एक्ट्रेस ने हाल ही में एक इंटरव्यू के दौरान किया, जिसके बाद से हर किसी को तगड़ा शौक लग गया है। दरअसल Raveena Tandon हिंदी सिनेमा की बेहतरीन अदाकाराओं में से एक है। उन्होंने तमाम हिट फिल्मों से अपने करियर को संवारा है। वहीं सिनेमा को उन्होंने काफी हिट फिल्में दी हैं। कार्मा कॉलिंग को लेकर छाई हुई हैं। वो अपनी फिल्म का प्रमोशन कर रही हैं। उन्होंने हाल ही में एक इंटरव्यू में बताया कि वो Shah Rukh Khan के साथ चार फिल्में रिजेक्ट कर चुकी हैं। Shah Rukh Khan और Raveena Tandon की जोड़ी को आपने फिल्म जमाना दीवाना में देखा होगा। जोड़ी को काफी पसंद भी किया गया था, लेकिन फिर उसके बाद रवीना ने शाहरुख की फिल्में क्यों रिजेक्ट की, चलिए आपको बताते हैं। Raveena Tandon ने बताया कि Shah Rukh Khan के साथ पहली फिल्म डायरेक्टर के निधन की वजह से बंद हो गई थी। दूसरी फिल्म के बारे में रवीना ने कहा कि वो अपनी ड्रेसेस से खुश नहीं थी। उन्होंने शाहरुख संग जमाना दीवाना की थी, लेकिन वो भी पोस्टपोन हो गई, जिसके बाद चार में से एक फिल्म थी डर, जो रवीना और शाहरुख साथ करने वाले थे, लेकिन इसके लिए भी उन्होंने अपने कदम पीछे खींच लिए थे। हालांकि Shah Rukh Khan को उन्होंने बेहद केयरिंग बताया। बाद में डर फिल्म के लिए Shah Rukh Khan के साथ जूही चावला को कास्ट किया गया। साल उन्नीस सौ तिरानवे में रिलीज हुई ये फिल्म ब्लॉकबस्टर रही थी। ये पिक्चर जूही चावला के करियर की सबसे बड़ी फिल्मों में से एक थी। आपको बता दें कि इस फिल्म को Raveena Tandon के रिजेक्ट करने की वजह थी फिल्म का कॉन्सेप्ट और फिल्म के कुछ सीन्स, जो कि रवीना को बिल्कुल भी सूट नहीं करे थे। इतना ही नहीं, रवीना ने बताया कि कुछ कुछ होता है मूवी को ना करने को लेकर आज भी करण जौहर उन्हें ताना मारते हैं। रवीना के मुताबिक आज भी मुझे लगता है कि काश वो मूवीज मुझे करनी चाहिए थी। खैर, Shah Rukh Khan के साथ ये चारों ही फिल्में ना करके Raveena Tandon को कभी ना कभी तो थोड़ा बहुत पछतावा जरूर हुआ होगा। वैसे आपका इस पूरी खबर पर क्या कुछ कहना है, शेयर कीजिएगा अपने जवाब हमारे साथ नीचे कमेंट सेक्शन में।